कोहका पुरानी बस्ती वार्ड तेरह साकेत नगर के रहवासी आज करोड़ों रुपए विकास शुल्क व प्रॉपर्टी टैक्स देने के बावजूद भी नरकी जीवन जीने को मजबूर है, क्योंकि बरसात के दिन आते ही यहाँ के नागरिकों के माथे पर पसीने की बूंदें देखी जाती है।
नगर पालिका निगम bhilai के वार्ड क्रमांक तेरह साकेत नगर कोहका से गुजरने वाले नाले के पानी से कॉलोनी में पानी भर जाता है और घुटनों तक पानी यहाँ की सड़कों पर बहने लगता है। वहीं कॉलोनी के रहवासियों के द्वारा इसकी शिकायत लगातार शहर सरकार के महापौर नीरज पाल एवं जिलाधीश महोदय के पास की गई है। कई बार आवेदन लिखित रूप में भी दिया जा चुका है, परंतु कॉलोनी को अवैध बताकर यहाँ का विकास आज तक नहीं हो पाया। वहीं कॉलोनी वासियों का कहना है कि अगर कॉलोनी अवैध है तो बिल्डिंग परमिशन में हमसे जो विकास शुल्क लिया गया है और हर साल जो प्रॉपर्टी टैक्स दिया जाता है, उसी से ही हमारे कॉलोनी का विकास नगर सरकार करवा दे, तब भी हम उनसे संतुष्ट हो जाएँगे, क्योंकि यहाँ पर पानी निकासी का साधन नहीं है, सड़कें भी नहीं है और निगम हमसे लगातार टैक्स वसूलते रहती है और विकास के नाम पर हम कॉलोनी वासियों को लॉलीपॉप दे दिया जाता है। यहाँ के जिम्मेदार अधिकारी जोन कमिश्नर भी यहाँ दौरा कर चुके हैं, परंतु शहर के मेयर के द्वारा एक बार भी हमारी कॉलोनी की समस्या को देखने झांकने तक नहीं आए हैं। यही कारण है कि साकेत नगर कोहका के रहवासी जब जंगी प्रदर्शन की तैयारी कर रहे थे तो इसकी खबर शासन प्रशासन को लगी और bhilai जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मुकेश चंद्राकर यहां पहुंचे और उन्होंने जल्द से जल्द इन समस्याओं का निवारण करने का आश्वासन दिया है।
जी, मैं आपको बताना चाहूँगा आपके मीडिया के माध्यम से, क्योंकि आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग जो इतना मेहनत करते हैं, हमारी बातों को आप हर नेता, नगर निगम के अधिकारी सभी तक पहुँचा पाते हैं मीडिया के माध्यम से, इसीलिए आप लोग का पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी ये कॉलोनी है, लगभग 200 परिवार यहाँ रहते हैं और किनारे बहुत बड़ा नाला गुजरता है और ये खुर्सी पार से पानी आती है। क्या हुआ है, यहाँ डाउन एरिया होने की वजह से पानी बहुत ज़्यादा भर जाती है। हम लोग लगातार आज से तीन साल पहले से लगातार, जब देवेंद्र यादव जी जब महापौर थे उस समय भी, उसके बाद अभी नीरज पाल जी, लगातार हम लोग आवेदन दे रहे हैं। आवेदन देने में ये था कि हमें भैया मूलभूत सुविधाएँ मिलनी चाहिए। साकेत नगर में हम रह रहे हैं तो जानकारी हुई उनके द्वारा कि भैया आपकी कॉलोनी अवैध है, लेकिन हम उनको बताना बताए, हम लगातार पेपर में आवेदन दे दे के सूचना का अधिकार से निकलवाए तो हमें ये मालूम चला कि हमारे कॉलोनी वैध है। इसके लिए एसडीओ साहब जो हैं हिमांशु देशमुख जी से मिले, उन्होंने लिखित में हमें दिया कि ये ये खसरा जो है, खसरा नंबर हमारे पास उल्लेखनीय है, उससे मालूम चला कि हमारी कॉलोनी वैध है। शायद यहाँ के पार्षद जी को भी नहीं मालूम था कि ये वैध कॉलोनी है, इसीलिए शायद वो विकास में ध्यान नहीं दे पा रहे थे। तो हम लोगों ने जब जानकारी हुई, उसके बाद फिर हमें मालूम चलने के बाद हम जब निगम गए, निगम से सारा डिटेल निकाले तो उन्होंने बोले भैया आप लोग विकास शुल्क नहीं जमा, महापौर जी ने ये बोला और निगम से भी हमें यही मिलना था। तो हमने जब बताया उन्हें भैया हमने विकास शुल्क भी जमा किया, फिर हम घर घर जाके एक एक घर जाके हम पूरा विकास शुल्क की राशि उनकी प्रतिलिपि भी जो परमिशन के तौर पे रहता है उसमें समिति कर वगैरह सब रहता है। कटने के बाद जो पैसा राशि काटने के बाद जो बचती है उसको विकास शुल्क कहा जाता है। तो विकास शुल्क के घर से जब हम प्रतिलिपि लिए, हम लिस्ट तैयार किए हुए, लगभग एक करोड़ तीस लाख की राशि हमने नगर निगम को दी हुई है। इसमें हमारा अधिकार है, सिर्फ और सिर्फ विकास राशि है वो। तो उसमें हमने महापौर जो कहा कि हमें जो हम हमारी जो राशि हमने जो जमा की है, बस उसी पैसे में हमको विकास करके दे दीजिएगा। अगर आप अलग से पेमेंट नहीं दे पा रहे हैं, खर्चा नहीं कर पा रहे हैं इस कॉलोनी के लिए, तो हमारी जो विकास शुल्क की राशि उसी में ही हमको विकास करके दिया जाए। तो हम इसके लिए लगातार प्रयास कर रहे थे, क्योंकि अब आगे आके आचार संहिता लगने वाली है। तो हम लोग फिर से एक जंगी आंदोलन, जो कि आपने अभी बैनर देखा, इसके प्रदर्शन के लिए हमने थाने में, नगर निगम में, एसडीएम साहब को हमने आवेदन दिया, क्योंकि कोई भी जब हम धरना प्रदर्शन करते हैं तो हमें इसकी जानकारी देनी पड़ती है। दिए तो मुझे फ़ोन आया जोन आयुक्त जी का, फ़ोन आया महापौर जी का, फ़ोन आया यहाँ के पार्षद जी का। उन्होंने कहा भाई हमने पच्चीस लाख रुपये तो आपको दे दिया, यहाँ पास कर दिया यहाँ ज़मीन रोड नाली के लिए। तो मैंने कहा एरिया बहुत बड़ा है, दो सौ परिवार है, इस पच्चीस लाख से किस कोने में काम चालू करूँ, लोग संतुष्ट नहीं होंगे। फिर उन्होंने आनन फानन में शायद फिर से हमारी जो आवेदन पहले नब्बे लाख की लगी थी, वो नब्बे लाख की भी प्रतिलिपि मेरे पास है, उसमें भी वो विचार किए। फिर शाम को फ़ोन आया कि भैया हम नब्बे लाख भी आपको देते हैं, शायद ये चुनाव का परिणाम है, चुनाव अभी जो सामने है शायद इसकी वजह से होगा। फिर हमारे जो कॉलोनी में जो एकता है, हमारे विकास समिति की जो एकता है, बहुत एक्टिव है, हमारे सहयोगी जो सब काम कर रहे हैं, मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। लगातार मेरे साथ मेरे सपोर्ट में खड़े रहे और इसके वजह से आज ये संभव हो पाया है। कल शाम को महापौर जी आने वाले थे और जो जिला कमेटी के यहाँ के जो अध्यक्ष हैं मुकेश चंद्राकर जी और यहाँ के जो पार्षद हैं अंजू सुमन सागर जी, वो तीनों आने वाले थे। किसी कारण से महापौर जी नहीं आ पाए, लेकिन पार्षद जी आए और आपके जिला अध्यक्ष जी आए थे और पार्षद जी ने बताया पच्चीस लाख के साथ नब्बे लाख की राशि भी हम आपको देने वाले हैं और उन्होंने आज या कल दो दिन के अंदर भूमि पूजन करने का भी हमें घोषणा किया है। ऐसा नहीं रहेगा या लालीपॉप देते रहेंगे तो जनता चुप नहीं बैठेगी। अभी हम राजनीतिक दल के हिसाब से बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो जनसेवक हैं भाई, जनता जनार्दन के लिए उनको सेवा करना, जानकारी लेना। अब मैं एक सेवक के रूप में, क्योंकि मुझे इन्होंने यहाँ समिति वाले ने अध्यक्ष बनाया, तो अध्यक्ष के नाते मेरी भी ये लड़ाई हो जाती है कि जो समस्या उसको मैं पूरा करूँ। समस्याएं सबसे ज़्यादा तो रोड और नाली की है। रोड तो खैर जैसा भी चल जाएगा, लेकिन नाली इतनी है, बनी नहीं है नाली जिससे पानी निकासी हो पाए। और यहाँ पर आप जगह जगह देखते होंगे डेंगू के पेशेंट भी यहाँ मिल चुके हैं, जगह जगह डेंगू होता है बोल के बोलते हैं, तो बाद में ये निगम प्रशासन आती है। हम उसके डर से हम चाह रहे हैं कि पहले से ही क्यों ना व्यवस्था हो जाए जो पानी निकल पाए। पानी नहीं निकल पाएगी तो स्वाभाविक बात है डेंगू तो हो गई। रणनीति यही है कि हमारी सारी समिति के लोग, हमारे कॉलोनी में जितने मेंबर्स जो रह रहे हैं, सभी कॉलोनी के लोग उग्र आंदोलन करेंगे। उग्र आंदोलन करने का पूरा हमारा मन बना लिए थे। किसी कारण से इन्होंने आश्वासन दिया नहीं देंगे, नहीं हुआ तो हम नगर निगम का घेराव भी करेंगे और हमारे माननीय महापौर जी जो हैं वो उन्होंने नहीं दिया तो उनके घर भी जाएँगे और उनका भी घेराव करेंगे।
फिलहाल bhilai जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मुकेश चंद्राकर द्वारा यह आश्वासन दिया गया है कि जल्द से जल्द उनकी समस्याओं का निवारण कर दिया जाएगा, परंतु साकेत नगर के लोग अब भी यह कह रहे हैं कि यदि वक्त पर इसका निवारण नहीं हुआ तो जंगी प्रदर्शन तो होकर रहेगा। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.